दोस्तों आज हम लोग history honours major paper 3 यानी न्यू एजुकेशन पॉलिसी में जो मेजर पेपर 3 का जो सिलेबस है उसके हिसाब से आज का ये पहला वीडियो है। दोस्तों इस वीडियो सीरीज़ में हम लोग क्या करेंगे, जो आपके एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वही सारे प्रश्नों को कवर करेंगे। आप लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है, प्लीज़ दोस्तों आप लोग चैनल पे नए हैं, मैं जानता हूं आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। दोस्तों जितना हो सके मैं उतना आपको कंप्लीट करवा दूंगा, और दोस्तों अगर कंप्लीट ना करवा पाऊँ लेकिन मैं आपको इतना तो ज़रूर बता दूंगा कि कौन-कौन सा आएगा और आपको कौन-कौन सा चीज़ पढ़ना है, ठीक है दोस्तों। तो आज का जो टॉपिक है उस टॉपिक पे हम लोग चलिए जाते हैं और आज का टॉपिक कवर करते हैं। दोस्तों आज का टॉपिक है सिंधु घाटी सभ्यता की प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। यानी सिंधु घाटी सभ्यता जो हम लोग पढ़ते हैं बहुत ही प्राचीन काल से, ठीक है, वो सभ्यता क्यों पढ़ते हैं, उनकी क्या विशेषता है, उन विशेषताओं को जानेंगे, ठीक है। तो दोस्तों इंपॉर्टेंट प्रश्न होगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान दीजिएगा। सिंधु घाटी सभ्यता विश्व के सबसे प्राचीन सभ्यता मानी जाती है, ठीक है। इसे हड़प्पा संस्कृति के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों ये जो सिंधु घाटी सभ्यता है इसको हड़प्पा सभ्यता या फिर हड़प्पा संस्कृति के नाम से भी जाना जाता है। यह विश्व की सबसे प्राचीन ज्ञात शहरी सभ्यता मानी जाती है। यानी जो ये सिंधु घाटी सभ्यता है ये विश्व की सबसे प्राचीन और जाना जाने वाला सबसे शहरी सभ्यता मानी जाती है, ठीक है। यह सभ्यता लगभग 2500 ईसा पूर्व दक्षिण एशिया के पश्चिमी भाग में फैला हुआ था, ठीक है। यानी ये सभ्यता कहाँ है? यह सभ्यता है दक्षिण एशिया के पश्चिमी भाग में फैला हुआ है। इसका विस्तार उत्तर भारत से लेकर के पाकिस्तान के सिंध प्रांत तक था, ठीक है। यानी दोस्तों हम लोग सबसे पहले सिंधु सभ्यता कहाँ है, ये क्यों है और इसका पूरा थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन के जैसा जाने। सिंधु घाटी सभ्यता की विशेषताओं निम्नलिखित इस प्रकार है। यानी सिंधु घाटी सभ्यता की विशेषता क्या-क्या है हम लोग एक-एक कर करके इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है दोस्तों। ध्यान दीजिएगा नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है दोस्तों। पहला टॉपिक है नगर नियोजन। दोस्तों सबसे जो इम्पोर्टेंट होता है सिंधु घाटी सभ्यता जो हम लोग आज भी पढ़ते हैं उसका मेन रीज़न है उसका नगर नियोजन व्यवस्था। दोस्तों नगर नियोजन व्यवस्था का मतलब क्या है, सिंधु घाटी सभ्यता का जो नगर था वो जो हम लोग का वर्तमान में जो शहर होता है ना वो उसी के हिसाब से था। तो आप लोग सोचिए दोस्तों, आज से 2500 ईसा पूर्व यानी 2500 साल पहले कोई ऐसा सभ्यता था जो एकदम आधुनिक युग के तरह बना हुआ था। तो सोचिए कि कितना वो लोग के अंदर टैलेंट था, कितना वो लोग का आइडिया था, ठीक है। तो सिंधु घाटी सभ्यता के विभिन्न स्थलों के उत्खनन से उत्कृष्ट नगर निगर नियोजन का प्रमाण प्राप्त होता है। यहाँ के निवास निवासी अपने निवास का एक निश्चित योजना के अनुसार बनाते थे। यानी जो सिंधु सभ्यता का स्थल है उसको हम लोग जब खुदाई किए उससे पता चला चला कि हम लोग का जो ये सिंधु सभ्यता है वो एकदम नगर नियोजन के हिसाब से बना हुआ था और वहाँ के जो निवासी थे एकदम निश्चित योजना के अनुसार घर बनाते थे, ठीक है। शासक वर्ग के लोग दुर्ग में रहते थे। दोस्तों हमेशा याद रखिएगा, सिंधु सभ्यता के जो घर थे ना वो दो टाइप के थे, आप लोग पिक्चर में देख भी पा रहे होंगे, ठीक है। दोस्तों पहला वो घर थे जो थोड़ा ऊंचाई में स्थित था और वो थोड़े छोटे होते थे क्योंकि वो ऊंचाई में होते थे और इसीलिए उसको दुर्ग कहा गया, ठीक है। और संभवतः ये शासक वर्ग के लोग रहते थे, ठीक है। तथा साधारण वर्ग के लोग निश्चित निचले जगह में रहते थे। और जो जो नीचे नीचे वाला जो आपको पार्ट दिखाई दे रहा है, जो बड़ा बड़ा इमारत जैसा नीचे वाला पार्ट, वो लोग वो जनसाधारण लोग रहते थे, ठीक है। मकान बनाने में पक्के ईंटों का प्रयोग किया जाता था। प्रत्येक मकान में एक आंगन, रसोई, स्नानागार, द्वारा द्वार आदि होता था। दोस्तों ये भी याद रखिएगा, जो सिंधु घाटी सभ्यता के जो घर थे उनका द्वार मतलब रोड की तरफ ना होकर के पीछे की तरफ होता था, ठीक है। नगरों में चौड़े चौड़े सड़कों व गोलियों बनाई जाती थी, एक दूसरे को समकोण में काटती थी, यानी एकदम ट्रेंगल के हिसाब से, ये जैसा ये वाला रोड है और इधर जा रहा होगा कोई रोड तो ऐसे ही हिसाब से बनता था, ठीक है। अगर यहाँ पर कोई रोड तो एकदम 90 डिग्री के एंगल के हिसाब से एकदम बना होता था, ठीक है। अब दोस्तों आगे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। नगरों में गंदा पानी की निकासी की उचित व्यवस्था थी। इस सभ्यता में कई विशिष्ट भवन मिले हैं जो इस सभ्यता के उत्कृष्ट नगर नियोजन को दर्शाते हैं। यानी इस सभ्यता के बहुत सारे ऐसे इमारत मिले हैं जिससे पता चलता है कि ये जो व्यवस्था था, ये जो सभ्यता था, वो बहुत ही ज़्यादा नगर नियोजन सिद्ध था, ठीक है। जिसमें मोहनजोदड़ो का माल गोदाम, विशाल अन्नागार, विशाल स्नानागार तथा हड़प्पा का विशाल अन्नागार प्रमुख था। यानी हम लोग दोस्तों इसलिए पता चला हम लोग को जो मोहनजोदाड़ो का जो विशाल माल भंडार गोदाम था, यानी जो अन्न भंडार था, स्नानागार था और हड़प्पा का जो विशाल अन्नागार था, इससे हम लोग को पता चलता था, पता चला कि ये जो सभ्यता है ये बहुत ही ज़्यादा विकसित सभ्यता है, नगर नियोजन का सभ्यता है। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। नेक्स्ट है सामाजिक जीवन। वहाँ का जो सामाजिक जीवन कैसा था वो जानेंगे। सिंधु सब सभ्यता के समाज में शासक और महत्वपूर्ण कर्मचारी वर्ग, सामान्य वर्ग, श्रमिक वर्ग एवं कृषक वर्ग थे। यानी हम लोग जब देखें कि सिंधु घाटी सभ्यता की विशेषता में, तो सामाजिक जीवन में हम लोग ये देखें कि सिंधु घाटी सभ्यता में शासक वर्ग भी रहते थे, कर्मचारी वर्ग भी रहते थे, सामान्य वर्ग के भी लोग रहते थे और श्रमिक वर्ग के लोग भी एक ही साथ रहते थे। समाज की सबसे छोटी इकाई परिवार थी। मातृदेवी की मिट्टी की प्राप्त मूर्तियों से समाज की नारी का महत्व एवं परिवार के मातृसत्तात्मक होने का प्रमाण मिलता है। यानी दोस्तों ये क्या है मातृसत्तात्मक, आप लोग थोड़ा ध्यान दीजिएगा। दोस्तों अभी के ज़माने में आपका परिचय आपके पापा से होता है, ठीक है, यानी फादर से होता है। लेकिन दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता में व्यक्ति का पहचान उनके माता से होता था, इसी को कहते हैं मातृसत्तात्मक। ठीक है, वहाँ के स्त्री और पुरुष दोनों ही आभूषण प्रेमी थे। एक मुद्रा पर ढोलक का चित्र बना है जो सिंधु घाटी सभ्यतावासियों के वाद्य कला के रुचियों को दर्शाता है। दोस्तों ये है उनके सामाजिक जीवन। ठीक है, आगे हम लोग देखेंगे उनका धार्मिक जीवन। सिंधु सभ्यता के लोग धार्मिक विचार के थे। ये मातृ देवी की पूजा करते थे तथा शिव की भी उपासना करते थे। ठीक है दोस्तों, ये जो शिव थे वो पशुपति शिव को लोग पूजा करते थे। ठीक है, इसके अतिरिक्त इन लोगों में वृक्ष तथा पशु पक्षियों की पूजा भी प्रचलित थी। इनके धार्मिक जीवन में पवित्र स्नान तथा जल पूजा की भी विशेष महत्व था। ठीक है, हम लोग क्या देखें दोस्तों, उनके धार्मिक जीवन को। उसके बाद देखेंगे हम लोग उनके आर्थिक जीवन, उनके विशेषताओं को पढ़ रहे हैं। ठीक है, सिंधु सभ्यता के लोग का मुख्य व्यवसाय कृषि था। ये लोग गेहूं, जौ, चावल, चना, बाजरा, दाल और तिल आदि की खेती करते थे। कालीबंगा में जुते हुए खेत का प्रमाण मिले हैं। दोस्तों यहाँ से ऑब्जेक्टिव सवाल भी आपसे पूछा जा सकता है, तो पूरा वीडियो को ध्यान से देखना है। आपसे पूछेगा बताइए कि तो सिंधु घाटी सभ्यता के कौन सा स्थल में आपको जुते हुए खेत का प्रमाण मिला है, तो हो जाएगा कालीबंगा। ठीक है, इसलिए पूरा वीडियो को ध्यान से देखना है। इस सभ्यता के लोगों का पश्चिमी एशिया के अनेक देशों के साथ व्यापार होता था। यानी जो ये लोग का जो व्यापार है वो विदेश तक फैला हुआ था, विदेश तक विदेशी लोगों के साथ भी इनका व्यापार होता था। विदेश से व्यापार के लिए जलमार्ग का प्रयोग किया जाता था। इसके अतिरिक्त इस सभ्यता के लोग उद्योग धंधे में भी संलग्न थे, यानी लगा हुआ था। मिट्टी और धातु के बर्तन बनाना, आभूषण बनाना, औजार बनाना इत्यादि उद्योग विकसित अवस्था में थी, यानी ये सब अब ये सब उद्योग धंधा वहाँ पर होता था। तोल के लिए बाटों का प्रयोग किया जाता था, ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट है राजनीतिक जीवन। सिंधु सभ्यता के राजनीतिक जीवन की स्पष्ट जानकारी नहीं मिलती है दोस्तों। उनके जो किस प्रकार से राजनीति वो लोग होता था वहाँ पर, उसकी जानकारी तो स्पष्ट नहीं है, क्योंकि हम लोग को सिर्फ और सिर्फ उस सभ्यता का एविडेंस मिला है, पुरातात्विक सिर्फ मिला है वस्तु, क्योंकि हम लोग का कोई भी लिटरेचरी सामग्री नहीं मिला है। इसीलिए हम लोग ये बता पाना हम लोग के लिए कठिन होता है कि उनका जो सामाजिक जीवन है वो कैसा था, ठीक है। प्रशासनिक दृष्टि से समाज के चार बड़े केंद्र रहे होंगे, मतलब पॉसिबिलिटी हम लोग बता रहे हैं। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा और लोथल। सुव्यवस्थित नगर नियोजन, स्वच्छता, जल संरक्षण आदि प्रतीकों से पूर्ण और कुशल राज्य सत्ता नियंत्रण तथा व्यवस्था नगर पालिका प्रशासन संकेत मिलता है। यानी क्या है दोस्तों, हम लोग अगर इस सभ्यता को देखें तो हम लोग को यहाँ का कुशल राजसत्ता नियंत्रण और नगर नियोजन व्यवस्था और नया नगर पालिका की प्रशासन की आदि के बारे में हम लोग को स्पष्ट उनकी सभ्यता से ही मालूम चलता है, ठीक है। अस्त्र शस्त्र अधिक संख्या में ना मिलने यहाँ के नगर निवासियों के शांतिप्रिय होने की सूचना होता है। दोस्तों इसका मतलब क्या है, अगर आप लोग किसी भी जगह से अस्त्र शस्त्र नहीं देखे होंगे, मान लीजिए दोस्तों मैं आपको एक चीज़ समझा दे रहा हूँ, ठीक है, वहाँ से आप लोग समझने का कोशिश कीजिए। मान लीजिए किसी का घर में, किसी का घर मतलब पूरा तबाह हो गया, ठीक है, तो और उसके घर में जब खुदाई किया गया तो वहाँ पर देखा कि उसके घर में कोई भी ऐसा अस्त्र शस्त्र नहीं था। तो इससे आप लोग को क्या पता चलता है, इससे ये पता चलता है कि ये जो यहाँ के निवासी थे, हो सकता है कि वो मतलब किसी के साथ लड़ाई झगड़ा नहीं करता था, उनको किसी के साथ हानि नहीं पहुंचाना होता था, वो आपस में शांतिप्रिय रहते थे। तो ऐसे ही दोस्तों हड़प्पा सभ्यता के लोगों के साथ हुआ, ठीक है, वो लोग भी बहुत ही ज़्यादा शांतिप्रिय थे, इसलिए उनके वहाँ से मतलब कोई भी अस्त्र शस्त्र नहीं मिले हैं, ठीक। दोस्तों सिंधु सभ्यता के जो लोग थे वो इतनी विकसित थे कि उनका एक विशेष प्रकार की लिपि थी। दोस्तों आप लोग सभी जानते हैं कि हम लोग जो अभी लिख पढ़ रहे हैं हिंदी वाला, ये क्या है, ये देवनागरी है। तो उनका भी एक विशेष प्रकार की लिपि थी जो चित्रात्मक थी। दोस्तों ये लिपि अभी तक हम लोग पूरा स्पष्ट रूप से नहीं समझ पाए हैं, ठीक है। सिंधु सभ्यता के लोगों ने लिपि का भी आविष्कार किया। इस सभ्यता की लिपि भाषा चित्रात्मक थी। इस लिपि की चिन्ह का प्रयोग किया जाता था, यानी इस लिपि में क्या होता था, चित्र बनाए जाते थे और चित्र के हिसाब से ही वहाँ का लिपि और लिटरेचरी आज भी थोड़ा बहुत देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों ये जो लिपि है हम लोग अभी तक पूरा स्पष्ट रूप से समझ नहीं पाए हैं, बस थोड़ा बहुत हम लोग अनुमान ही लगाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है कला। सिंधु सभ्यता के लोग ने कला के क्षेत्र में बहुत उन्नति की थी। खनन से प्राप्त मोहरे, बर्तन और आकर्षक चित्र देखने को मिलते हैं। मिट्टी से बने मृदभांड, मूर्तियां, मोहरे निर्माण, आभूषण बनाने इत्यादि इनके उत्कृष्ट कला प्रेमी होने का उदाहरण है। दोस्तों क्या है, जब सिंधु सभ्यता का खुदाई हुआ तो वहाँ से बहुत सारे ऐसे चीज मिला जिससे हम लोग को ये पता चलता है कि जो वहाँ के जो लोग थे वो कला के क्षेत्र में निपुण थे, क्योंकि बहुत सारे मनके मिला है, बहुत सारे मोहरे मिला है, बहुत सारे आभूषण मिला है और बहुत सारे मृदभांड यानी मिट्टी के हंडी मिले हैं, ठीक है। इससे हम लोग क्या जानते हैं, इससे हम लोग को ये पता चलता है कि वहाँ के जो लोग थे वो बहुत ही ज़्यादा कला में माहिर थे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों देखेंगे आमोद प्रमोद, वो लोग कैसे मतलब खेल खेलते थे, किस तरह से वो आनंद लेते थे, ठीक है। सिंधु वासियों को नाचने गाने व शिकार का बड़ा शौक था, शिकार दोस्तों हैगा, ठीक है। सिंधु सभ्यता के लोगों को नाचने गाने और शिकार का बड़ा शौक था। घरों में खेले जाने वाले खेल को बहुत पसंद करते थे। इसके अलावा जुआ खेलना, पासा खेलना, पशु पक्षियों को लड़ाना उनके मनोरंजन का प्रमुख साधन थे। खिलौना बच बच्चों के लिए मनोरंजन का साधन थे। दोस्तों हम लोग किस लिए बना बता पा रहे हैं कि वहाँ के जो बच्चे थे वो खिलौना से खेलते हैं, क्योंकि बहुत सारे जगह से हम लोग को खिलौना मिला है, ठीक है, जो संभवतः मतलब पत्थर के और मिट्टी के थे, ठीक है। तो वहाँ के लोग किस प्रकार से आमोद प्रमोद करते थे, जुआ खेलना, पासा खेलना, पशु पक्षी को आपस में लड़वाना और खिलौने से ही खेलते थे, नाच गाना और शिकार का भी वो लोग का शौक था, ठीक है। नेक्स्ट है औषधि, सिंधु सभ्यता के लोग औषधि से भली भांति परिचित थे। हिरन और गेंडे के सींग से भी औषधि बनाई जाती थी। इसके अलावा मूंग व नीम की पत्ती, समुद्र फेन का प्रयोग औषधि के रूप में किया जाता था। यानी जो सिंधु सभ्यता के लोग थे वो औषधि में से भी भली भांति परिचित थे और औषधि विज्ञान में निपुण थे। ठीक है, आने जाने का साधन यानी उस काल में ट्रांसपोर्टेशन का क्या साधन था। सिंधु सभ्यता के निवासी बैलगाड़ी का प्रयोग आने जाने में के लिए करते थे। खुदाई में प्राप्त एक सिक्के व मुद्रा मिले हैं जिसमें एक व्यक्ति नाव पर बैठे हैं, उसका चित्र दर्शाया गया है। यह अनुमान लगाया जाता है कि सिंधु निवासियों का नाव बनाने भी आते होंगे। यानी सिंधु सभ्यता के लोग क्या होते थे, आने जाने के लिए बैलगाड़ी का प्रयोग करते थे। और एक जगह से दोस्तों एक मुद्रा मिला है जिसमें एक व्यक्ति को नाव पर बैठाया गया चित्र मिला है, जिससे ये भी पता चलता है कि उस काल में नाव थे और वो लोग नाव से भी ट्रांसपोर्ट करते थे और नाव बनाने भी वो लोग जानते थे। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है मृत संस्कार, मृतक संस्कार। सबको जमीन में दफनाया जाता था। कुछ लोग सबको जलाकर उनके राख को किसी पात्र में रखकर जमीन में गाड़ देते थे। यानी वो लोग का अंतिम संस्कार कैसे होता था। कहीं कहीं पर दोस्तों क्या होता था, उनके जो शव थे उनको शव को ज़मीन में दफनाया जाता है, उसका भी एविडेंस मिला है। कहीं कहीं पर अस्थि पंजर मिले हैं और कहीं पर वो लोग का मतलब कोई अस्थि नहीं मिला है। तो इसे मतलब एक अनुमान लगाया जाता है कि कहीं कहीं पर शवों को जलाया भी जाता होगा और उनके अस्थियों को ज़मीन के नीचे गाड़ दिया जाता होगा। ठीक है दोस्तों, मोटा मोटी कहे तो ये जो सिंधु घाटी सभ्यता है एक बहुत ही ज़्यादा विकसित सभ्यता थी, इसीलिए दोस्तों हम लोग को आज भी पढ़ना पड़ता है। ठीक है, तो I hope ये जो पूरा वीडियो लेक्चर है आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। आपको अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ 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 कमेंट कीजिएगा। आप लोग कमेंट करेंगे, आप लोगों का बहुत ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स आने से ही मैं आगे कंटिन्यू करूंगा। है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।